में टॉप क्लास अनुभवी शिक्षकों के मार्गदर्शन में तैयार किया गया SSC GD फौजी बैच, जो देता है आपको 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो देरी किस बात की, आज ही ज्वाइन करें SSC GD फौजी बैच मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में और करें अपने सिलेक्शन को पक्का। ऑफर सीमित समय के लिए उपलब्ध। अधिक जानकारी के लिए आप SSC MAKER app download करें और दिए गए नंबर पर कॉल करें।
ऐड में भसड़ हो गई, चलो ठीक है, दो बार चल गया। नमस्कार साथियों, मैं जोगिंदर सिंह स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel SSC MAKER में। गुड मॉर्निंग सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ चुके हैं, आप सभी बच्चों से अनुरोध है एक बार आप सभी बच्चे इस क्लास को शेयर कर दीजिए, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। आप सभी बच्चों को इस क्लास को शेयर करना है, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। जैसा कि आप सभी को पता है, आपकी जो क्लास है सुबह 11 बजे ये चल रही है जीएस की, जिसमें आप उन सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को करेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा जरूरी हैं। आपके एग्जाम में जो प्रश्न आते हैं उन सभी प्रश्नों को जो है हम यहां पर एक एक कर कर देखेंगे। तो एक बार आप सभी जो है इस क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो सके। गुड मॉर्निंग सभी को, very very good morning. Tiger, Prince, Sandeep, Kajal, Baby, Aparajita, Ankita, Nanika, Pinku, Suman, आ, Jyoti, Vinod, Elisa, सारे बच्चों को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए क्वेश्चन को करते हैं शुरू, क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, हुंड्रू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? सुवर्ण रेखा नदी, कृष्णा नदी, गोदावरी नदी और कावेरी नदी। On which river is the Hundru falls located? आपको बताना है जो जलप्रपात है हुंड्रू ये किस नदी पर है, ये आपको बताना है। बताइए जरा क्या हो जाएगा। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका ए, सुवर्ण रेखा नदी। कौन सी? सुवर्ण रेखा नदी पर यह बना है, तो ये आपको याद रखना है। एक बार कमेंट में लिखकर बताइए कृष्णा नदी कहां से निकलती है, आ, कावेरी नदी कहां से निकलती है और आपकी जो गोदावरी नदी है ये कहां से निकलती है। ये तो जो आपको है कृष्णा, आ, कावेरी और गोदावरी, ये तीनों नदियां कहां कहां से निकलती हैं ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। अगर मैं बात करूं सुवर्ण रेखा नदी की तो ये कहां कहां बहती है, तो याद रखिएगा झारखंड में बहती है, उड़ीसा में बहती है और वेस्ट बंगाल से होकर ये बहती है। इसकी सहायक नदियां लिख लीजिए क्योंकि ये आवश्यक है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। सहायक नदियों से रिलेटेड क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, तो आपको बताना है कि जो सहायक नदी है ये इसकी कौन कौन सी है। तो याद रखिएगा ये हो जाएंगी आपकी एक राढ़ू, ठीक, ढाढक्कर है ये, ठीक, राढ़ू, तो ये आपको याद रखना है। एक याद रखना है आपको कांची, ये नदी है इसकी, कहां की, किसकी, सुवर्ण रेखा की, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है एक खरकई, कौन सी एक नदी आपको याद रखनी है इसकी खरकई, राडू, कांची, खरकई, और आपको याद रखना है दुलांग। क्या याद रखना है? और आपको याद रखना है दुलांग। ये नदियां हैं, सहायक नदियां हैं सुवर्ण रेखा नदी की, तो ये आपको याद रखना। सुवर्ण रेखा नदी कहां पर जो है विलीन होती है, कहां गिरती है, ये आपको बताना है। कृष्णा नदी की बात करें तो याद रखिएगा ये महाबलेश्वर से निकलती है। कहां से ये निकलती है? महाबलेश्वर से। कावेरी निकलती है ब्राह्मी पहाड़ियों से। वहीं अगर मैं बात करूं आप सॉरी ये आ, ब्रह्मगिरी, कौन सी? ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से ये निकलती है, ये आपको याद रखना है। भाई अगर मैं बात करता हूं आपकी गोदावरी की तो याद रखिएगा ये त्र्यंबकेश्वर नदी से निकलती है। कहां से? त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से निकलती है। और याद रखिएगा कहां से? तो महाराष्ट्र के नासिक से ये निकलती है। याद रखिएगा नासिक में गोदावरी नदी के किनारे क्या लगता है? कुंभ मेला लगता है। क्या लगता है? कुंभ मेला लगता है। एक बार सभी कमेंट में लिखकर बता दीजिए कि ये जो कुंभ मेला है ये गोदावरी नदी के किनारे जो लगता है, इसके अलावा और कहां कहां पर लगता है, एक बार कमेंट में लिखकर बताइए। चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ आज टावर ऑफ विक्ट्री किसने बना बनवाया था? Maharana Pratap, Rana Kumbha, Rana Sanga, Kunwar Durjan Singh. Who built the Vijay Stambh a tower of victory in Chittorgarh? आपको बताना है किसने जो है इसे बनवाया था। और महाराणा प्रताप, राणा कुंभा, राणा सांगा और कुंवर दुर्जन सिंह। कमेंट में लिखकर बताइए महाराणा प्रताप और अकबर के बीच जो युद्ध है वो कब और कहां हुआ था? महाराणा प्रताप और अकबर के बीच जो युद्ध है वो कब और कहां हुआ है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। एक चीज याद रखिएगा जो यहां आपको याद रखनी है चित्तौड़गढ़ के बारे में, वो याद रखिएगा ये जो टावर है ये 1440 से 1448 के बीच बना है। मतलब 1440 से बनना शुरू हुआ और 1448 तक जो है ये बन पाया है, ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा ये जो टावर है ये बना है सारंगपुर की लड़ाई, जो सारंगपुर का युद्ध हुआ था, सारंगपुर की जो लड़ाई थी जो किसके बीच हुई थी, याद रखिएगा महमूद गजनबी, सॉरी महमूद खिलजी, महमूद खिलजी और कुंभा के बीच, महमूद खिलजी और राणा कुंभा के बीच यह युद्ध जो है हुआ था, जिसमें राणा कुंभा विजयी हुए थे और इसी विजय को जो है इन्होंने, इसी विजय के उपलक्ष्य में इन्होंने विजय स्तंभ का निर्माण कराया है। यह आपको याद रखना है। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी की युद्ध हुआ था महाराणा प्रताप और अकबर के बीच। हरिद्वार में गंगा नदी के किनारे लगता है। उज्जैन में कुंभ मेला जो है, सॉरी उज्जैन में लगता है क्षिप्रा नदी के किनारे। वहीं जो संगम है इलाहाबाद प्रयागराज, वहां गंगा यमुना सरस्वती तीनों नदियों के आ, जो संगम है वहां पर जो है ये कुंभ लगता है। तो ये आपको याद रखना है। सुमित, कृष्णा बहुत अच्छे, मन्नू, अर्चना, अपराजिता बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक मोड़दार पर्वत का एक उदाहरण नहीं है? चार ऑप्शन आपके सामने है, आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा मोड़दार पर्वत का उदाहरण नहीं है। Himachal, Himalaya, Rocky, Aravalli, Andes. Which of the following is not example of a folded mountain? Himalaya, Rocky, Aravalli और एंडीज, इनमें से कौन सा है जो आ, इनमें से कौन सा एक है जो आ, मोड़दार पर्वत या जिसे हम कहते हैं बलित पर्वत, फोल्डेड माउंटेन यानी कि बलित पर्वत का उदाहरण नहीं है, ये आपको बताना है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा। ठीक, और क्लास को शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। हिमालय तो फोल्डेड माउंटेन है ही, वो तो बलित पर्वत है ही। फोल्डेड माउंटेन यहां जो प्लेट जब फोल्ड हो जाती है ना, कहने का मतलब ये है जैसे ये एक प्लेट है और ये है आपकी एक, ये है ओशियनिक प्लेट, ठीक है, और ये है आपकी कॉन्टिनेंटल प्लेट, कौन सी, महाद्वीपीय और सागरीय कॉन्टिनेंटल प्लेट। इसका घनत्व अधिक होता है इसलिए ये नीचे की ओर चली जाती है, और ये जो आपकी कॉन्टिनेंटल प्लेट है जब ये इससे टकराती है तो टकराने के फलस्वरूप इसकी जो प्लेट है ये कुछ मुड़ जाती है, और इस तरह के मुड़ाव से, मतलब इस तरह से अगर ऐसे करोगे ना, जैसे ये प्लेट इससे टकराएगी है ना, मान लो ये इससे टकरा रही है और ये मजबूत है, तो ये क्या होता है, ये फोल्ड हो जाता है ना इस तरह से, तो ये इस तरह से फोल्ड होते रहते हैं और इससे पर्वत बनते हैं। तो हिमालय पर्वत जो है ना वो इसी विधि से बना है, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। अब बात करूं एंडीज की और रॉकीज की, तो ये तीनों ही फोल्डेड माउंटेन है, बस अरावली जो है ये जो फोल्डेड माउंटेन है या बलित पर्वत है ये नहीं है। याद रखिएगा जो अरावली है, जो अरावली है ये डिन्यूटेड या अवशिष्ट पर्वतों में आता है। किसमें? अपशिष्ट पर्वतों में आता है। मतलब ये कोई समय था जब ये भी बलित पर्वत रहा होगा, लेकिन ये प्री कैम्ब्रियन युग का है। याद रखिएगा किसका? प्री कैम्ब्रियन, प्री कैम्ब्रियन युग का है। और आज जो इसकी दशा है वो धीरे धीरे क्षीण हो रही है। अपशिष्ट का मतलब होता है धीरे धीरे जो है अपक्षरित होना या धीरे धीरे जो है नष्ट होना। तो अब ये ना धीरे धीरे नष्ट हो रहा है, ये आपको याद रखना है। राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संपादक, संस्थापक और संपादक कौन था? महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, लोकमान्य तिलक और Mohammad Iqbal. Who was the founder editor of the famous newspaper Kesari during the national struggle? Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Lokmanya Tilak और मोहम्मद इकबाल कौन थे ये आपको बताना है। महात्मा गांधी ने कौन से अखबार इंडियन स्ट्रगल के समय निकाले थे ये आपको बताना है। अगर अरावली की बात करूं तो गुरु शिखर उसकी सबसे ऊंची चोटी है, बहुत सही है। हाँ, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? वो है आपकी आ, गुरु शिखर। पर आपको वहीं याद रखना है एक जो है माउंट आबू नाम की एक चोटी है जहां पर जो है क्या है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर है। क्या है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर यहां पर स्थित है, ये आपको याद रखना है। बस आपको ये बताना है ये बनवाया किसने है, जो दिलवाड़ा का जैन मंदिर है ये किसने बनवाया है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना, बताइए। चलिए, राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान प्रसिद्ध समाचार पत्र केसरी का संस्थापक कौन था? तो याद रखिएगा ये थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने केसरी के साथ साथ मराठा, केसरी के साथ साथ मराठा नाम की पत्रिका भी निकाली थी, ये आपको याद रखना है। पत्रकारिता के चलते इन्हें छह साल की जेल हुई थी, जिसमें ये मांडले जेल में रहे थे और वहां इन्होंने गीता रहस्य नाम की पुस्तक लिखी थी, ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा जो पंडित जवाहर जवाहरलाल नेहरू हैं, इनकी कुछ पत्रिकाएं हैं, जैसे आपको याद रखना है एक नेशनल हेराल्ड इन्होंने ही निकाली थी। कौन सी? नेशनल हेराल्ड। अब इस पे तो केस वाला भी चल रहा है ना, हेराल्ड केस आप सुनते होंगे अक्सर न्यूज में, ठीक है। तो नेशनल हेराल्ड इसी की, इन्हीं की थी। एक थी नवजीवन, इन्हीं की थी, और एक थी आपकी कौमी आवाज। कौन सी? कौमी आवाज, ये भी इन्हीं की थी। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगला क्वेश्चन इन्होंने लिखी है गीता रहस्य, जो लोकमान्य तिलक हैं, इनकी पुस्तकें हैं, याद रखिएगा, अगर याद नहीं है तो लिख लीजिए, गीता रहस्य और Arctic home of Vedas. Young India जो है ये महात्मा गांधी ने लिखी है, आ, की पत्रिका है। तो न्यू इंडिया किसकी है? जो एक पत्रिका थी न्यू इंडिया, ये किसकी पत्रिका है कमेंट में लिखकर बताइए। जो न्यू इंडिया है ये पत्रिका किसकी है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना। भारतीय संविधान में राज्य नीति के निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? Britain, Ireland, USA, Canada. The directive principle of state policy in the Indian constitution were taken from the constitution of which country? Britain, Ireland, USA और कनाडा।
मोहम्मद इकबाल वो थे जिन्होंने लिखा है सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, है ना भाई। ठीक, क्या हो जाएगा? यंग इंडिया जो है ये एनी बेसेंट की है। किसकी है? याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका एनी बेसेंट। भाई साहब को आपको याद रखना है जो एनी बेसेंट है, जो एनी बेसेंट है इन्होंने याद रखिएगा कांग्रेस की अध्यक्षता की थी और कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला, कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला भी एनी बेसेंट ही थी, तो ये याद रखिएगा। इन्होंने होम रूल लीग भी प्रारंभ किया था। ठीक, बढ़िया। चलिए, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए थे? तो याद रखिएगा ये लिए गए हैं आपके आयरलैंड से। किससे लिए? ये आयरिश संविधान से लिए गए हैं, तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा जो आ, ब्रिटेन है, ब्रिटेन से हमने ली है एकल नागरिकता। क्या ली है? ये ली है हमने एकल नागरिकता, ये याद रखिएगा एकल नागरिकता जो है हमने इसी से ली है। साथ में आपको याद रखना है हमने इससे संसदीय व्यवस्था भी ली है। जो ब्रिटेन है इससे हमने अपने संविधान में संसदीय विशेषता ली है, ये आपको याद रखना है। अगर हम बात करें यूएसए की तो याद रखिएगा इससे हमने बहुत कुछ लिया है, जैसे फंडामेंटल राइट हमने इसी से लिए हैं, पीआईएल हमने इसी से लिया है। पीआईएल के जनक कौन है कमेंट में लिखकर बताइए। हमने जुडिशियल रिव्यू इसी से लिया है, हमने प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के पद जो हैं इसी से लिए हैं, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा याद रखिएगा रिटन कॉन्स्टिट्यूशन हमने इसी से लिया है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन हमने इसी से लिया है। कमेंट में लिखकर बताओ जो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है ये किसके आ, किस देश ने सबसे पहले शुरू किया या रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का जनक कौन है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। याद रखिएगा न्यायपालिका इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंट जुडिशरी, क्या इंडिपेंडेंट जुडिशरी जो है हमने इसी से ली है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी हमने इसी से ली है, ठीक है। और जो आ, एकल आ, जो जुडिशरी है यानी एकल न्यायपालिका भी हमने इसी से ली है, तो ये आपको याद रखना। और भी बहुत सी चीजें ली है पर ये मेन है जो आपको याद रखनी है। अगर मैं कनाडा की बात करूं तो याद रखिएगा सशक्त केंद्र के साथ संघ की अवधारणा, क्या हो जाएगा? सशक्त केंद्र के साथ संघ की अवधारणा, मतलब संघ होगा लेकिन जो केंद्र है वो ज्यादा मजबूत होगा। इस अवधारणा जो है हमने कहां से ली है? कनाडा से ली है, ये आपको रखना है। कमेंट में लिखकर बताओ जो डीपीएसपी है ये किस पार्ट में है, इसका पार्ट कौन सा है ये आपको बताना है, कौन से आर्टिकल में है ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए, अच्छा एक बात और बताइए, आपको एक चीज और जो बतानी है वो ये, जैसे आर्टिकल 40 में जो है क्या है डीपीएसपी के, बताइए। आर्टिकल 44 में क्या है डीपीएसपी के, ये भी आपको बताना है। आर्टिकल 50 में क्या है ये बताना है। आर्टिकल 51 में क्या है ये भी आपको कमेंट में लिखकर बताना है। ये वो आर्टिकल हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इसका जन जो ना जो आंसर है ये हो जाएगा आपका पीएन भगवती। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पीएन भगवती, ठीक, पीएन भगवती, ये याद रखिएगा। और इसका जो जनक है ये हो जाएगा यूएसए। सबसे पहले लिखित संविधान जो है यूएसए में ही आया था। उसके अलावा आपको याद रखना है यूएसए का जो संविधान है वो सबसे छोटा है, सबसे कम आर्टिकल है इसमें, सबसे छोटा संविधान अगर किसी का है तो वो यूएसए का है, तो ये आपको याद रखना है। फ्रंटियर गांधी पद के साथ कौन संबंधित है ये आपको बताना है। याद रखिएगा, आपको कैसे याद रखोगे, आपको लिखकर याद रखना है। अगर आप इसे लिखोगे तभी याद होंगे, वरना ना हो पाएंगे। याद रखना, याद रखने के लिए आपको इन्हें एज अ नोट्स लिखने होंगे, तभी आप इन्हें याद रख पाएंगे। विशाल, सुमित, परवेज, अरमान, धनंजय, नूतन, केशव, अजीत, पी के गुप्ता, एरिक, स्वांगता, नीलेश, बहुत अच्छे, कुशाल, बहुत बढ़िया, मौसम, <clears throat> बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएंगे आपके सी, खान अब्दुल गफ्फार खान। कौन हो जाएंगे? खान अब्दुल गफ्फार खान। याद रखिएगा लाल कुर्ती आंदोलन भी इन्होंने ही शुरू किया था। लाल कुर्ती जो आंदोलन था, लाल कुर्ती आंदोलन जो था वो प्रारंभ करने वाले यही थे, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, लाला लाजपत राय के बारे में याद रखिएगा। लाला लाजपत राय को एक तो आप पंजाब केसरी कहते थे, दूसरा याद रखिएगा इनकी एक बुक है जिसे कहते हैं अनहैप्पी इंडिया, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे कहा जाता है अनहैप्पी इंडिया, तो ये आपको याद रखना है। अगर मोहनदास करमचंद्र गांधी की मैं बात करूं, मोहनदास करमचंद्र गांधी की अगर हम बात करते हैं तो याद रखिएगा ये भारत कब लौट कर आए? ये भारत लौटे थे 9 जनवरी 1915, और यही कारण है कि 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी दिवस मनाते हैं। 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं? तो याद रखिएगा भारतीय प्रवासी दिवस। भारतीय प्रवासी दिवस जो है ये 9 जनवरी को मनाया जाता है। कमेंट में लिखकर बताओ महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका कब गए, किस लिए गए और साउथ अफ्रीका में कौन सी जगह पर ये उतरे थे, ये आपको बताना है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, आज नागरिकों और विदेशियों दोनों को प्राप्त हैं, इनमें से कौन से वे अधिकार हैं जो नागरिकों और विदेशी जो बाहर से जो लोग आते हैं उन्हें, उन दोनों को प्राप्त है, ये बताना है। राजनीतिक अधिकार, मौलिक अधिकार, सिविल अधिकार और विधिक अधिकार। Both citizens and foreigners have access to political right, fundamental right, civil rights और विधिक राइट। बताओ जरा क्या हो जाएगा। याद रखिएगा इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज्यादा जो है इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए आपको इन क्वेश्चंस पर ध्यान देना होगा। क्वेश्चन है आपका सेवन, पूछ रहा है नागरिकों और विदेशियों दोनों को कौन से अधिकार प्राप्त हैं। तो याद रखिएगा दोनों को विधिक अधिकार, जो लीगल राइट हैं वो दोनों को प्राप्त हैं। जो मौलिक अधिकार हैं, जो मौलिक अधिकार हैं इनमें से कुछ अधिकार विदेशियों को प्राप्त है, पर कुछ अधिकार सिर्फ और सिर्फ भारतीयों के लिए हैं। तो बताओ जरा मौलिक अधिकार में कौन से अधिकार हैं, कौन से अधिकार हैं मौलिक अधिकार में जो किसे केवल भारतीयों को प्राप्त है, केवल भारतीयों को प्राप्त है। आर्टिकल के रूप में बताना है, भारतीयों को प्राप्त है। और क्या आर्टिकल, कौन कौन से आर्टिकल में वो है, जैसे आर्टिकल 19 है वो जो है किसे सिर्फ और सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है ना। इसी तरह से आपको बताने हैं, ठीक। चलो आगे, निम्नलिखित किन कणों में कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? Meson, neutron, electron, proton. Which of the following particles have the dual nature of a particle wave? Meson, neutron, electron और प्रोटॉन। बताओ द्विप्रकृति इनमें से किसमें पाई जाती है? याद रखिएगा आप सभी, आप सभी को इस क्लास को शेयर और लाइक करना है। क्या करना है? आप सभी को इस क्लास को शेयर और लाइक करना है, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो। याद रखिएगा यहां एक भी ऐसी क्वेश्चन आपको नहीं कराया जा रहा जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी ना हो। ये सारे क्वेश्चन जो आप यहां कर रहे हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी हैं। तो ऐसे में आपको करना यह है कि इस क्लास को शेयर और लाइक करना है, साथ में आपको इसे नोट डाउन भी करना है, जिससे कि कुछ भी नया अगर आपको मिलता है तो उसे लिख लें और उसे रिवाइज आप जरूर कर लें। अगर इसकी मैं बात करता हूं तो क्या हो जाएगा, तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका सी यानी कि इलेक्ट्रॉन। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका इलेक्ट्रॉन। तो ये याद रखिएगा ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या अभिप्राय है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है ये आपको बताना है। बस एक मिनट रुकिए, मैं कुछ डाउनलोड कर लूं यहां, ठीक है, एक मिनट बस, है ना, क्योंकि ये सब चीजें जरूरी हैं तो मैं सोच रहा हूं इन्हें डाउनलोड कर लूं। पहले मैं वो डाउनलोड कर लूं जो मुझे दिखानी है, है ना। देखो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट जो है ये क्या होता है, देखो ये है ग्रीन हाउस इफेक्ट। क्या है? ये है ग्रीन हाउस इफेक्ट। इसमें क्या होता है, इसमें जो पृथ्वी के ऊपर का वातावरण है ना, शीशे की तरह काम करने लगता है। कहने का मतलब यह है कि इसमें जो कुछ आ, सोलर <coughs> जो आ, रेडिएशन है ये आती है, है ना, आ, पृथ्वी पर टकराती है। ये किसमें आती है? तो याद रखिएगा जो आ, देखो इसे ऐसे समझो, आ, ये पृथ्वी है, यहां से ये सूर्य है, और सूर्य के द्वारा लघु आ, किरणों के रूप में जो है रेडिएशन पृथ्वी पर आती है, पृथ्वी के वातावरण के अंदर ये समा जाती है, फिर पृथ्वी जो है इसे अवशोषित करती है और फिर पृथ्वी जो है दीर्घ किरणों के रूप में जो है ऊष्मा या कहें जो किरणें हैं ये विकिरित करती है, लेकिन इन किरणों को वातावरण से ये किरणें बाहर नहीं जा पाती, यानी कि ये जो पृथ्वी है ये किरणें ऐसे जाती हैं और ये फिर इन्हें परावर्तित करती है, फिर किरणें जाती है, फिर परावर्तित कर देती है, और इसी तरह से पृथ्वी गर्म होती है। तो ये है आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट। बेसिकली बहुत कंफ्यूजन हो गया होगा, नहीं समझ में आया होगा। इसमें ऐसा मानो कि जो बाहर से जो रेडिएशन आता है वो पृथ्वी के वातावरण में आके ट्रैप हो जाता है, फिर जब बाहर निकलने की बारी आती है प्रति कहते हैं उसे रेडिए कैसे कैसे बोलते हैं उसे वापस जाने को परावर्तन। हाँ, जब किरणों का परावर्तन होता है तो वो नहीं हो पाता, क्योंकि वो वातावरण के अंदर क्या हो जाता है, वातावरण के अंदर जो है वो आपका ट्रैप हो जाती है। तो इसे ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। ठीक है, ग्रीन हाउस इफेक्ट का क्या अभिप्राय है? ऊष्मा के संरक्षण के लिए फसलों के ग्रीन हाउस में खेती, कार्बन डाइऑक्साइड गैसों के कारण सौर ऊर्जा का संग्रह, पृथ्वी की ऊपरी सतह पर सौर ऊर्जा का संग्रह, वातावरण प्रदूषण के कारण ताप में वृद्धि। What is meant by green house effect? इनमें से ग्रीन हाउस इफेक्ट का मतलब क्या होता है? तो याद रखिएगा यह कार्बन डाइऑक्साइड गैसों के कारण सौर ऊर्जा का संग्रह। क्या है ये? सौर ऊर्जा का संग्रह हो रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड जैसी जो प्रदूषक गैसें हैं जब ये वातावरण में बनती हैं तो जो सौर ऊर्जा है जब ये पृथ्वी पर आती है, पृथ्वी से टकराती है और पृथ्वी जब इन्हें वापस भेजती है तो ये वापस नहीं जा पाती। क्यों? क्योंकि ये जो वातावरण है, क्योंकि यहाँ पर जो CO2 है और बाकी की जो जैसे मीथेन वगैरह जो प्रदूषक गैसें हैं ये इसे वापस नहीं जाने देती, जिसके चलते जो है पृथ्वी गर्म होती है और धीरे धीरे ये गर्म होती जा रही है। और इसका जो दिक्कत है वो ये है कि इसके चलते ग्लोबल वार्मिंग पर जो है इफेक्ट पड़ रहा है और जिसके चलते जो है ग्लेशियर्स वगैरह जो है ये पिघल रहे हैं, मौसम बदल रहा है। जैसे अभी भी आ, गर्मी आ गई है, नवंबर है आज दस, दस नवंबर है आज, और अभी भी दिन में <laughs> सर्दी महसूस नहीं हो रही है, अभी भी दिन में यहां पर सर्दी महसूस नहीं हो रही है। ये हाल है ग्लोबल वार्मिंग का। अगला, निम्नलिखित में से क्या द्वितीयक संचय यूनिट नहीं है? रैम, डीवीडी, फ्लॉपी, चुंबकीय tape. Which of the following is not a secondary storage unit? इनमें से कौन सा सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट नहीं है, ये आपको बताना है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा।
ठीक, अच्छा ये बताओ ग्रीन हाउस इफेक्ट समझ में आया था कि नहीं? आ, मुझे लगता है कंफ्यूज तो नहीं हो गए। एक बार कमेंट में लिखकर बताओ तो मैं एक बार जल्दी से बता दूंगा क्या होता है। ठीक, हाँ क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका <coughs> रीड ओनली मेमोरी। द्वितीय संचयक यूनिट जो है ये क्या होती है, इसका मतलब ये है कि जो आ, आपका सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट होते हैं, कौन से, जो सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट होते हैं इनका क्या है, ये एक तो इनमें जो है परमानेंट स्टोरेज होता है। क्या होता है, परमानेंट स्टोरेज आप इसमें कर सकते हैं, परमानेंट स्टोरेज है ये। साथ में इनकी जो स्टोरेज की क्षमता है, इसकी जो स्टोरेज की क्षमता है उसका क्या है, स्टोरेज की क्षमता बहुत अधिक होती है, क्षमता बहुत अधिक होती है। तो ये आपको याद रखना, उसे कहते हैं द्वितीयक संचक यूनिट। वहीं रैम, जैसे आपके फोन की रैम है या लैपटॉप की भी रैम है, तो उसकी ना एक लिमिटेड है, वो ऐसा नहीं है कि बहुत अधिक है, एक लिमिटेड है और वो स्थायी नहीं होता, ये आपको याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष में हुआ है? देखो बेसिकली ऐसा है जैसे आ, पृथ्वी है, पृथ्वी जो विकिरण या छोड़ती है, जो रेस छोड़ती है, वो छोड़ती है दीर्घ विकिरण के रूप में, ठीक है। वहीं जो प्रकाश है, जो सूर्य है, इसकी जो विकिरण है ये आती है लघु विकिरण के रूप में। किसके रूप में? लघु विकिरण के रूप में। होता यह है कि जो पृथ्वी के बाहर का वातावरण है ये लघु विकिरण को, जो लघु विकिरण है, जो लघु रेस है या जो शॉर्ट रेस है, शॉर्ट वेवलेंथ, लघु तरंग दैर्ध्य, तरंग दैर्ध्य की विकिरण और ये दीर्घ तरंग दैर्ध्य की विकिरण, ठीक है। इन्हें क्या करता है, इन्हें पृथ्वी के वातावरण के अंदर तो आ जाने देता है, पर जब इन विकिरणों, जब दीर्घ और फिर आ, जो लघु विकिरण है जिन्हें जब पृथ्वी अवशोषित कर लेती है और पृथ्वी अवशोषित करने के बाद दीर्घ विकिरण के रूप में जब इन्हें छोड़ती है, दीर्घ तरंग दैर्ध्य की विकिरण के रूप में जब छोड़ती है, तो वातावरण में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन या जो प्रदूषक गैसें हैं वो इन विकिरण को पृथ्वी से, जो पृथ्वी का वातावरण है, इससे बाहर नहीं जाने देती। यानी कि जो विकिरण है इससे वातावरण अंदर गर्म होता है, बाहर वो जा ही नहीं पाती। तो धीरे धीरे इससे क्या होता है, इससे वातावरण गर्म होता है। यानी कि एक तरह का ऐसा मानो जैसे ये शीशा है, यहां से किरण अंदर तो आ गई, पर अंदर से जब किरण को बाहर जाना होगा तो वो नहीं जा पाती, वो ट्रैप हो जाती है। तो इसे कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। अच्छा, आप पनामा नहर का निर्माण किस वर्ष हुआ था? तो याद रखिएगा यह प्रारंभ हुआ था 14 अगस्त 1914 को, का सॉरी 14 अगस्त 1914 को जो है यह बनकर कंप्लीट हुआ था, यह आपको याद रखना है। इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ है? तो याद रखिएगा इसका जो राष्ट्रीयकरण है यह हुआ है 31 दिसंबर 1999 को। कब? 31 दिसंबर 1999 को ये जो नहर है ये किसे दे दी गई? ये पनामा को दे दी गई। तो ये आपको याद रखना है। इसी के साथ में आपको एक याद रखनी है स्वेज नहर। कौन सी? स्वेज नहर। याद रखिएगा इसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ था 1969 में। कब? सॉरी 1869 में। और इसका नेशनलाइजेशन या मैं कहूं राष्ट्रीयकरण इसका कब हुआ है? तो याद रखिएगा इसका जो राष्ट्रीयकरण है ये आपका हुआ है 1956 में। कब? 1956 में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण है? समतल दर्पण, गोलीय दर्पण, उल्टा दर्पण और सीधा दर्पण। What are convex and concave mirror? आपको बताना है उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण हैं, ये आपको बताना है। क्वेश्चन है आपका 12। याद रखिएगा ये जो आपकी क्लास है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है और ये जो क्वेश्चन आपके सामने है ये और भी ज्यादा महत्वपूर्ण है। बताओ जरा अवतल और उत्तल दर्पण जो है ये किसके उदाहरण है? बताओ जल्दी से किसके उदाहरण है? <coughs> बताओ जरा किसके उदाहरण है। ये लो ध्यान दो यार, ठीक है, किसके उदाहरण है? तो याद रखिएगा ये हैं आपके गोलीय दर्पण के उदाहरण। किसके? गोलीय दर्पण के उदाहरण। गोलीय दर्पण होता क्या है? वे दर्पण जिनका परावर्तक तल गोलीय होता है, यानी कि गोले के किसी एक भाग को समस्त से काटकर उत्तल या अवतल दर्पण बनाया जाता है। मतलब कहने का मतलब यह है कि जो एक तरफ उभरा हो और एक तरफ आ, अंदर एक मतलब आ, उस दर्पण में एक तरफ गहरा हो और एक तरफ उभार हो, उसे गोलीय दर्पण कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। ये आपको याद रखना है, यानी कि उत्तल और अवतल दर्पण किसके उदाहरण है? गोलीय दर्पण के उदाहरण है। तो ये आपको याद याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आहार में ऊर्जा का एक प्रमुख स्रोत है। कार्बोहाइड्रेट के अलावा हमारे आ, आहार में ऊर्जा का एक प्रमुख स्रोत क्या हो जाएगा, ये आपको बताना है। कमेंट में लिखकर बताओ, जो कार्बोहाइड्रेट है, जो कार्बोहाइड्रेट है ये किस प्रकार की ऊर्जा प्रदान करता है, दीर्घकालीन या त्वरित। वहीं आपका जो दूसरा आंसर है ये है आपका विटामिन, विटा सॉरी बसा। बसा आपको किस प्रकार की ऊर्जा प्रदान करता है ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, इस क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा, याद रखिएगा। अच्छा कमेंट में लिखकर बताइए जो विटामिन है इसकी खोज किसने और कब की, जो विटामिन है इनकी खोज किसने और कब की है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना। अगर मैं बताऊं, अगर मैं बात करूं यहां पर कार्बोहाइड्रेट की, तो याद रखिएगा कार्बोहाइड्रेट आपको त्वरित एनर्जी देता है। क्या देता है? त्वरित ऊर्जा, ये आपको क्विक एनर्जी ये आपको देता है। यही कारण है कि जो एथलीट वगैरह हैं खेल के बीच में कार्बोहाइड्रेट का थोड़ा सा सेवन करते हैं, क्योंकि उन्हें इससे उन्हें त्वरित एनर्जी मिलती है। भाई अगर मैं बसा की बात करूं यानी फैट की, तो याद रखिएगा दीर्घकालीन एनर्जी ये देता है। क्या देता है? दीर्घकालीन एनर्जी जो है या दीर्घकालीन ऊर्जा जो है ये आपको प्रदान करता है, तो ये आपको याद रखना है। अगला, अब भारत के किस राज्य में बतकुम्बा उत्सव मनाया जाता है? भारत के इनमें से कौन सा राज्य है जिसमें बतकुम्बा जो उत्सव है ये मनाया जाता है? फंक ने 1912 में जो है विटामिन की खोज की थी। फंक ने, या कई जगह फुंक आपको लिखा मिल जाता है, बेसिकली ये स्पेलिंग है उनकी ये। अब तुम इसे हिंदी में फंक भी पढ़ सकते हो और फुंक भी पढ़ सकते हो। कई जगह आपको फुंक मिलता है, कई जगह आपको फंक मिलता है, पर याद रखिएगा ये है फंक, और इन्होंने 1912 में, कब? 1912 में इसकी खोज की थी। अगर मैं बात करूं क्वेश्चन नंबर 14 की, तो याद रखिएगा जो बतुकम्बा महोत्सव है ये तेलंगाना का है। कहां का? तेलंगाना का है, तो ये याद रखिएगा। कमेंट में लिखकर बताइए महाराष्ट्र का कोई उत्सव, बैसाखी कहां का है? तो याद रखिएगा बैसाखी जो है ये पंजाब का है, ठीक है। जो बैसाखी है ये पंजाब का है। महाराष्ट्र के कौन कौन से उत्सव हैं? तो याद रखिएगा जैसे गणेश उत्सव, कौन सा? जो गणेश उत्सव है, गणेश महोत्सव कह सकते हैं आप इसे, आ, ये किसका है? ये महाराष्ट्र का है, ये याद रखिएगा। एक होती मनाई जाती है यहां पर नराली पूर्णिमा। क्या मनाई जाती है? एक मनाई जाती है आपकी नराली पूर्णिमा, तो ये आपको याद रखना है। एक आपको याद रखना है गोकुल अष्टमी। क्या याद रखना है? एक याद रखना है आपका गोकुल अष्टमी, तो ये आपको याद रखना है। ये सभी कहां पर मनाई जाती है? महाराष्ट्र में मनाई जाती है। निम्नलिखित में से वह मौलिक अधिकार कौन सा है जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार संविधान का दिल कहा गया है? इनमें से कौन सा वह आर्टिकल है जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने क्या कहा है? संविधान का दिल कहा है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार, धर्म का अधिकार, असमता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार। Which of the following is a fundamental right which according to doctor Ambedkar can be called the heart of the constitution? Question है आपका 15, आपको बताना है सही जवाब क्या हो जाएगा।
तमाशा लावनी जो है ये नृत्य है, महोत्सव नहीं है, ठीक है। बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार किस आर्टिकल के तहत है ये? तो याद रखिएगा ये है आपका आर्टिकल 32 के तहत। किसके तहत? आर्टिकल 32 के तहत ये आता है, याद रखिएगा। इसी के तहत पांच प्रकार की रिटों का जन्म होता है। जो पांच प्रकार की रिट हैं इन्हें जारी करता है कौन? सुप्रीम कोर्ट इन्हें जारी करता है। किसके तहत? आर्टिकल 32 के तहत, जिससे कि आपके फंडामेंटल राइट का जो है वो क्या कर सके, जो फंडामेंटल राइट है उन्हें लागू करा सके, ठीक है। और इसी के चलते जो, <coughs> जो है आगे चल के, मतलब जब काम ज्यादा हो गया तो हाई कोर्ट को भी जो है ये रिट दी गई, आ, जारी करने का अधिकार दिया गया। कब? आर्टिकल 226 के तहत। किसके तहत? आर्टिकल 226 के तहत। तो ये आपको याद रखना है। अगला, शेरशाह की मृत्यु कहां लड़ते हुए हुई थी? जो शेरशाह है इसकी मृत्यु कहां पर लड़ते हुए हो गई थी, ये आपको बताना है। चौसा, कलिंग, कालिंजर, इनमें से कब आ, कहीं भी नहीं। Where did Sher Shah die while fighting? Chausa, Kalinga, Kalinjar, none of these. Question क्या है? क्वेश्चन है आपका 16। बताओ जरा क्या हो जाएगा। <clears throat> बहुत अच्छे। अच्छा बताओ जरा चौसा का युद्ध कब हुआ था? जो चौसा है इसका युद्ध कब हुआ है? बहुत अच्छे, क्या हो जाएगा? याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका कालिंजर। कब हुआ था? तो कालिंजर का युद्ध हुआ था 1545 में। कब? 1545 में। और इसी युद्ध में लड़ते हुए जो है ये हमारा लड़ते हुए क्या ये आ, एक उसके पास बैठा हुआ था, खड़ा हुआ था, आ, जो होते ना बारूद वगैरह, उसके पास एक जो कुछ चला रहा था ये, तो दीवार में टकरा के वहीं आ गया, तो जहां ये खड़ा था वहीं पर फट गया, जिसके कारण जो इसकी मृत्यु हो गई थी। तो ये आपको याद रखना है 1545 में। चौसा का युद्ध हुआ है 1539 में, ठीक है। और इसके अलावा एक बेलग्राम में कन्नौज का जो युद्ध है वो हुआ है 1540 में। ये जो दोनों युद्ध हैं ये शेरशाह ने लड़े हैं हेमू के विरुद्ध। किसके? हेमू के विरुद्ध। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को क्या कहते हैं? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को जो है क्या कहा जाता है, ये आपको बताना है। आ, कोंकण, कोरोमंडल, पूर्व तट और मालाबार तट। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के भूभाग को क्या कहते हैं? उम्मीद करता हूं इसके लिए एक फोटो जो है वो हो तो बात बन जाए, वरना अगर ना होगा तो ऐसे ही बताना पड़ेगा। बताओ जरा क्या हो जाएगा, बताओ जल्दी करो।
नहीं है। बताओ क्या हो जाएगा? आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के जो तटीय भूभाग है उसे क्या कहते हैं, ये आपको बताना है। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, उसे क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। लो मिल गया, किस्मत अच्छी है तुम्हारी। ये देखो दिखाई दे रहा है ना, गुजरात का यहां से लेके यहां तक के भाग को क्या कहते हैं? काठियावाड़ तटीय मैदान। यहां से यहां तक कोंकण तटीय मैदान, ये है आपका मालाबार, ये है आपका कोरोमंडल। ये क्या है? ये है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों का, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल के बीच तक का उत्तरी सरकार। और अगर आंध्र प्रदेश पूरे में देखें तो ये आंध्र तटीय मैदान, वहीं उड़ीसा और पश्चिम बंगाल का देखें तो उत्कल तटीय मैदान। तो ये आपको याद रखना है। पर हमसे पूछ रहा है बस ये ये हिस्सा पूछ रहा है, ये क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका कोरोमंडल। क्या हो जाएगा? कोरोमंडल तटीय मैदान। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कांग्रेस के किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन को अपनाया गया था? इनमें से कौन सा वह अधिवेशन है जिसमें असहयोग आंदोलन को अपनाया गया, और जो ये अधिवेशन है इसकी अध्यक्षता किसने की थी? ये जो अधिवेशन है इसकी अध्यक्षता करने वाला कौन था, ये आपको बताना है, किसने इसकी अध्यक्षता की थी, ठीक है। क्वेश्चन है आपका 18, बताओ क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये था आपका नागपुर अधिवेशन। कौन सा? नागपुर अधिवेशन। इसकी अध्यक्षता किसने की है? तो याद रखिएगा ये की है सी विजय राघवाचार्य। सी विजया राघवाचार्य ने जो है क्या की है, इसकी अध्यक्षता की है। तो ये आपको याद रखना है। और इसके बाद जो असहयोग आंदोलन है ये स्टार्ट कब हुआ था, ये प्रारंभ कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका 1 अगस्त 1920 को। कब हुआ है? ये हुआ है आपका 1 अगस्त 1920, यही डेट है ना, 1 अगस्त 1920। इसी दिन जो है आप बाल गंगाधर तिलक जो है उनकी मृत्यु भी हो गई थी, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक की, ठीक। अगला, हर्षवर्धन की आरंभिक राजधानी कहां थी? प्रयाग, कन्नौज, थानेश्वर, मथुरा। जो हर्षवर्धन है इसकी आरंभिक राजधानी, प्रारंभ में वो कहां का शासक था ये आपको बताना है। Prayag, Kannauj, Thaneshwar, Mathura. Where was the initial capital of Harshavardhana? Prayag, Kannauj, Thaneshwar और मथुरा। 19, बहुत अच्छे, बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा।
बहुत अच्छी, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका सी यानी कि थानेश्वर। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका सी यानी कि थानेश्वर। तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा इसके बाद इसने जो अपनी राजधानी है वो कन्नौज बनाई थी। कहां बनाई थी? कन्नौज बनाई थी। इसने अपने साम्राज्य का विस्तार दक्षिण की ओर करना चाहा, लेकिन इसे पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा, किसके द्वारा? पुलकेशिन द्वितीय के द्वारा जो है इसे रोक दिया गया। आपको बताना है इन दोनों के बीच जो युद्ध है ये कहां हुआ था और कहां से इन दोनों के बीच की जो जानकारी है ये आ, मतलब कौन सा अभिलेख है या कौन सा प्रशस्ति है जिससे इन दोनों के युद्ध के बीच की जानकारी मिलती है। अगला, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत है? समानता का अधिकार, संवैधानिक उपचार का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार। पूछ रहा है आपसे अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत आती है, ये आपको बताना है। बताओ। बहुत अच्छे, किसके तहत आती है? ये आती है स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार है 19 से 22। अगर आपका बात करूं मैं आज सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, तो ये क्या आ जाते हैं? सांस्कृतिक और शैक्षणिक, ये हो जाएंगे आपके 29 और 30, संवैधानिक 32, समानता 14 से 18। ठीक है, चलो अगला, सोडियम की खोज किसने की और कब की? तो याद रखिएगा जो सोडियम की खोज है यह हुई है आपकी 1807, 1806, 1807 में। किसने की है ये आपको बताना, बताओ। बहुत अच्छे, और इस क्लास को शेयर जरूर कर दीजिएगा। क्या करना है आप सभी को, इस क्लास को शेयर करना है जिससे कि और भी बच्चे क्लास के साथ जुड़े। एक बात याद रखना, अगर जीडी में नंबर चाहते हो, अगर जीडी में चाहते हो कि जीडी जो है इसमें आपका सिलेक्शन हो, आप जीएस के जितने भी क्वेश्चन आपके आए आप सारे सॉल्व करके आओ, एक भी क्वेश्चन आप मिस ना करो, एक भी क्वेश्चन आप छोड़ो ना, एक भी क्वेश्चन बाहर आने के बाद आपको ऐसा ना लगे कि यार ये मुझे पता था गलत कर दिया या मैं पढ़ लेता तो सही हो जाता। इन सब पश्चाताप से बचने के लिए आपकी ये क्लास चला रहे चला रहे हैं हम 11 बजे, जिसमें जो है आपको हर एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चन यहाँ कराया जा रहा है। सो आ, जो सोडियम है इसकी खोज की है हम्फ्री डेवी ने। किसने? हम्फ्री डेवी ने। तो यह याद रखिएगा हमारे संविधान में निदेशक सिद्धांत है, कानूनी न्यायालयों का प्रवर्तनीय, अर्ध प्रवर्तनीय, आंशिक रूप से अप्रवर्तनीय, कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय। Directors directors principle in our constitution, आपको बताना है कि जो निदेशक सिद्धांत है ये हमारे संविधान में क्या है, ये आपको बताना है। ठीक है, ठीक।
क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा जो निदेशक सिद्धांत हैं ये क्या है? ये आपके कानूनी अदालतों द्वारा अप्रवर्तनीय है। अप्रवर्तनीय मतलब अगर आपके कभी भी जो डीपीएसपी हैं, जो कि पार्ट फोर आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन के बीच आते हैं, अगर कोई इन, इनका हनन करता है तो आप इसे लेकर जो है आ, सुप्रीम कोर्ट के में नहीं जा सकते कि इन्होंने डीपीएसपी का हनन कर दिया। क्यों? क्योंकि जो सुप्रीम कोर्ट है वो उत्तरदायी नहीं है आपके इन डीपीएसपी को लागू कराने के लिए। वो फंडामेंटल्स को लागू कराने के लिए तो उत्तरदायी है, उसके पास अधिकार है, पर डीपीएसपी के लिए उसके पास अधिकार नहीं है। एल्यूमिनियम किससे प्राप्त किया जाता है? माइका यानी कि अभ्रक, कॉपर, मैग्नीज और बॉक्साइट, इनमें से किससे एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है ये आपको बताना है। बताओ। ठीक, बहुत अच्छे। क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब है ये हो जाएगा आपका डी यानी कि बॉक्साइट। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका डी यानी कि बॉक्साइट। तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा एल्यूमिनियम के अन्य अयस्क अगर आपसे पूछे, एल्यूमिनियम के अयस्क आपसे पूछे तो याद रखिएगा एक आपको याद रखना है फेल्सपार, ठीक है, एक आपको याद रखना है बॉक्साइट, आपको याद रखना है, एक आपको याद रखना है क्रायोलाइट। कौन सा? एक आपको याद रखना है क्रायोलाइट। ये क्या है? ये आ, जो है आ, अयस्क है, किसके? एल्यूमिनियम के। तो ये आपको याद रखने। अगला, विटामिन बी सिक्स की कमी से पुरुष में कौन सा रोग हो जाता है? विटामिन बी सिक्स की कमी से जो पुरुष हैं उनमें कौन सा रोग हो जाता है, ये आपसे पूछ रहा है। बताइए जरा कौन सा रोग हो जाता है, बताओ फटाफट। देखो ये है विटामिन और उनके रासायनिक नाम। क्या है? ये है विटामिन और उनके रासायनिक नाम। इन्हें याद रख लेना, इन्हें याद कर लेना, याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जरूरी है। क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका अरक्तता। क्या होता है? एनीमिया हो जाता है बी सिक्स की कमी से, पायर, पायरिडॉक्सिन की कमी से। किससे? पायरिडॉक्सिन की कमी से। ये याद रखिएगा। बेरी बेरी जो है ये होता है आपका बी वन की कमी से, बी वन का रासायनिक नाम थायमीन। रिकेट्स हो जाता है आपका डी की कमी से, किसकी? डी यानी कि कैल्सीफेरॉल। स्कर्वी हो जाता है आपके सी की कमी से, यानी कि ये है आपका सी, एस्कॉर्बिक एसिड। क्या हो जाएगा? एस्कॉर्बिक एसिड। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है।
ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका ये, किसी यौगिक को कार्बनिक यौगिक के रूप में वर्गीकृत करने के लिए, किसी यौगिक को कार्बनिक यौगिक के रूप में वर्गीकृत करने के लिए यौगिक में किस तत्व का विद्यमान होना आवश्यक है? इनमें से कौन सा तत्व है जो अगर यौगिक में विद्यमान होगा तभी आप उसे कार्बनिक यौगिक कह सकते हैं? Which element is required to be present in a compound for a compound to be classified as a organic compound? Ammonia, carbon, zinc और आयरन। किस एक की विद्यमानता, किस एक की उपस्थिति बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है अगर आप उसे कार्बनिक यौगिक कहना चाहते हैं तो। बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? यह हो जाएगा आपका बी यानी कि कार्बन। अगला, पेडोगो पेडोलॉजी क्या या किसका विज्ञान है? जो पेडोलॉजी है यह किसका विज्ञान है? मिट्टी का, बाल्यावस्था रुग्णता का, त्वचा रोग का या भूजल का? Whose science is pedology? A soil, childhood sickness, skin disease और ग्राउंड वाटर। पेडोलॉजी किसका विज्ञान है ये आपको बताना है, बताओ जल्दी से। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका ए यानी कि मिट्टी। अगला, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सशस्त्र बलों के सदस्यों के मौलिक अधिकारों को विशेष रूप से प्रतिबंधित किया जा सकता है? इनमें से कौन सा वह आर्टिकल है जिसके तहत अगर जो सशस्त्र बल हैं, जो आर्म्ड फोर्सेस हैं, इनके मौलिक अधिकारों को प्रतिबंधित किया जा सकता है? और ऐसा कौन कर सकता है? ऐसा संसद कानून बनाकर कर सकती है। कौन कर सकती है? संसद कानून बनाकर कर सकती है। Article 21, 25, 33, 19, under which article of the constitution of India the fundamental rights of the members of the armed forces can be specifically restricted? Article 21, 25, 33 और 19। क्वेश्चन है आपका 27, कौन सा है? याद रखिएगा यह है आपका आर्टिकल 33। कौन सा? आर्टिकल 33, ये आपको याद रखना है। अगला, वह लेंस जो किरणें एकत्रित करता है उसे कौन सा लेंस कहते हैं? वह किरण, वह लेंस जो किरणों को क्या करता है, किरणों को एकत्रित करता है, उसे कौन सा लेंस कहते हैं, ये आपसे पूछ रहा है। ठीक है, देखो ये दो प्रकार के लेंसों के चित्र हैं यहां पर, अगर आप ध्यान से देख पाए तो उम्मीद है आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, ठीक है, बैलेंस जो किरणें एकत्रित करता है उसे क्या कहते हैं? देखो ये जो लेंस आप देख रहे हैं उत्तल लेंस है ना, क्या है? उत्तल लेंस। ये क्या कर रहा है? ये किरणें यहां पर एकत्रित कर रहा है, सभी किरणों को <coughs> का अभिसरण हो रहा है कहां पर? बिंदु एफ पर। यानी कि क्या हो जाएगा, जब इन सबको एकत्रित किया जाता है तो ये कौन सी क्रिया होती है? ये क्रिया होती है अभिसारी। कौन सी? ये क्रिया होती है अभिसारी। तो ये आपको याद रखना है। वहीं जब सारी किरणों को जो है फैलाया जाता है, यानी कि बैलेंस जो सारी किरणों को बिखेर दे, यानी कि क्या कर दे, अपसार कर दे, तो ये कौन सी प्रक्रिया कहलाती है? ये कहलाती है आपकी अपसारी प्रक्रिया। तो ये आपको क्या करना है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका सबसे बड़ी मानव झील निर्मित झील कौन सी है? सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? बुलर, गोविंद सागर, राणा सा, राणा प्रताप सागर और बे आ, बेकाल। अब which is the largest man made lake, इनमें से कौन सी लार्जेस्ट मैन मेड मतलब मानव द्वारा बनाई गई लेक है, ये आपसे पूछ रहा है। बताओ जरा क्या हो जाएगा। देखो उम्मीद है ये तुमको साफ नहीं दिख रहा होगा, ठीक है, तुमको ये साफ नहीं दिख रहा होगा, पर अगर आप जब पीडीएफ इसे डाउनलोड करेंगे तो वहां आपको ये साफ साफ दिखाई देगा। ठीक है, टेंशन नहीं लेनी है। देखो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील सांबर झील है, है ना, और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लैगून झील जो है ये चिल्का झील है। वैसे अगर देखा जाए तो आ, सांबर झील से भी बड़ी है आपकी चिल्का झील, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, सबसे बड़ी अगर पूछा जाए एशिया में और भारत में सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है, तो याद रखिएगा चिल्का झील है। ठीक है, बात खत्म, कंफ्यूजन नहीं। ठीक है, भारत की सबसे ऊंची झील जो है वो है चोलामू झील। ठीक है, सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है आपकी बुलर झील, ये आपको याद रखना है। बेमनाद, सष्टामकोटा और अष्टमुडी ये कहां पर है? केरला में है। लोनार जो कि एक उल्का पिंड के टकराने से बनी है, ये है आपकी महाराष्ट्र में। ठीक है, मध्य प्रदेश में है भोजताल, नल सरोवर गुजरात में है, पिछौला, राज समंदर, लूकड़ सागर, सांभर ये है आपकी राजस्थान में। हरियाणा में है ब्रह्म सरोवर। अगर मैं बात करूं इधर तो आंध्र प्रदेश में है पुलिकट और कोलेरू, उड़ीसा में है चिल्का, त्रिपुरा में है रुद्रसागर, मणिपुर में है आपका लोकटक, और मेघालय में है उमियम, आसाम में है दीपोर, सिक्किम में है चोलामू, लद्दाख में है पेगोंग सोमेरारी सोकर लेक, हिमाचल प्रदेश में महाराजा महाराणा प्रताप सागर, रेणुका, चंद्रताल, पोंग डैम झील। ठीक है, उत्तराखंड में हो जाएगी आपकी नैना नैनीताल, देवताल, राकसताल। ठीक है, अच्छा, उत्तर प्रदेश की बात करूं तो कीथम झील और सरसई नवर झील, ठीक है। बिहार में है आपका काबरताल, पंजाब में है हरके और कंजली, जम्मू कश्मीर में है मानस, बेरीनोग, बुलर और डल। तो ये आपको याद रखना है। अगर सबसे बड़ी मानव निर्मित झील की हम बात करें तो ये हो जाती है आपकी गोविंद सागर झील। कौन सी? ये हो जाएगी आपकी गोविंद सागर झील। और ये कहां पर है? तो याद रखिएगा ये हिमाचल प्रदेश में, ठीक। अगला, कौन सी सबसे बड़ी बेमनाथ झील देश के किस राज्य में? भारत की जो झील है आ बेमनाथ झील, ये किस राज्य में है? अभी अभी मैंने बताया था, नहीं दिख रहा होगा, पीडीएफ पर ही दिखेगा, इसीलिए मैंने हर झील को बोलकर और उसके राज्य बताए हैं जिससे कि आप ठीक से सुन सकें। पर दिक्कत यह है कि बहुत से बच्चों का ध्यान इस चीज में रहता है कि जो नहीं दिख रहा है उसे किसी तरह से देख लें, तो जो नहीं दिख रहा है वो नहीं दिखेगा, है ना। तो उससे अच्छा है कि एक बार सुनने पर ध्यान दे लिया जाए, ठीक है। चलिए, भीमताल भी उत्तराखंड में, मैं तो महत्वपूर्ण बता रहा हूं जो आपके एग्जाम में आती हैं, हैं तो बहुत सी, ठीक। अगर मैं बेमनाथ झील की बात करूं तो यह केरला में है। कहां पर है? यह है केरला में। आगे, निम्नलिखित में से किस आंदोलन का नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया? इनमें से कौन सा एक आंदोलन है जिसका नेतृत्व महात्मा गांधी द्वारा नहीं किया गया? असहयोग, स्वदेशी, सबने अवज्ञा, भारत छोड़ो आंदोलन। कौन सा एक हो जाएगा? तो स्वदेशी आंदोलन जो 7 अगस्त 1906 को 1905 को हुआ था, ठीक है। अगला, रेटिना पर बने प्रतिबिंब का प्रभाव लगभग कितने सेकंड तक रहता है? देखो मैं तुम्हारे सामने अभी यहां खड़ा हूं और यहां से हटकर मैं यहां आ गया, तो कितने समय तक मैं आपको यहीं पर खड़ा दिखाई दूंगा, उसके बाद आपके आंख में क्रिया होगी और फिर मैं आपको यहां खड़ा दिखाई दूंगा। <coughs> तो ये जो आप दिखाई देते हैं ना, जो चलचित्र है या जो मूवी है, ये सभी इसी कॉन्सेप्ट पे बनती हैं। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका एक बटे सोलहवां भाग। क्या हो जाएगा? एक बटे सोलहवां भाग। तो ये आपको याद रखना है। अगला, सौर ऊर्जा का कारण क्या है? जो सौर ऊर्जा है इसका कारण क्या है ये आपको बताना है। संलयन अपक्रियाएं, विखंडन अपक्रिया, दहन अपक्रिया, रासायनिक अपक्रिया। Solar energy is the reason. जो सोलर ऊर्जा है इसका उदाहरण, इसका कारण क्या है? तो याद रखिएगा इसका कारण है संलयन अपक्रिया। क्या है? संलयन अभिक्रिया। तो ये याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कण परमाणु के नाभिक से संबंधित नहीं है? इनमें से कौन सा एक कण है जो परमाणु के नाभिक में नहीं पाया जाता? किसमें? परमाणु के नाभिक में नहीं पाया जाता। कौन सा एक कण है ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन आपका 34, अगर मैं बात करूं कौन सा एक है तो ये हो जाएगा आपका मेरोन, ये नाभिक में नहीं पाया जाता। इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन ये तीन ही जो है उसमें पाए जाते हैं। पारा थर्मामीटर का आविष्कारक कौन था? Galileo, Michael Faraday, J J Thomson और Fahrenheit. Who is the inventor of mercury thermometer? तो जो मरकरी थर्मामीटर है इसे बनाने वाले थे <clears throat> फ़ारेनहाइट, पारा।
हाँ, क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका डी यानी कि फारेनहाइट। तो ये आपको याद रखना है। अगला, प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार अग्न्याशयी रस में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है? ट्रिप्सिन, पेप्सिन, एमाइलेज और उपेस। प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार अग्न्याशय रस में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन है आपका 36 और याद रखिएगा ये आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है? पूछ रहा है आपसे प्रोटीन के पाचन के लिए जिम्मेदार अग्न्याशयी रस में कौन सा एंजाइम मौजूद होता है। तो जो अग्न्याशयी रस है इसमें जो एंजाइम मौजूद होता है उसे कहते हैं ट्रिप्सिन। क्या कहते हैं? इसे कहते हैं ट्रिप्सिन। तो ये आपको याद रखना है। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा अंग निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को शुद्ध करता है? यकृत, गुर्दा, फेफड़े, तिल्ली। निम्नलिखित में से कौन सा अंग ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलता है और रक्त को क्या करता है? रक्त को करता है शुद्ध। तो यह हो जाएगा आपका ए यानी कि यकृत। अगला, फलों का मधुर मीठा स्वाद किसके कारण होता है? Lactose, fructose, maltose, ribose. What is the reason for the sweet taste of fruit? Lactose, fructose, maltose और रिबोज। फलों का मधुर मीठा स्वाद किसके कारण होता है? जो फल जो आप खाते हैं ना वो मीठे दिखते हैं, आप मीठे लगते हैं, तो जो उनका स्वाद है वो मीठा या मधुर जो है किस कारण होता है? तो याद रखिएगा इसके लिए जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बी यानी कि फ्रक्टोज के कारण। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? यूनाइटेड नेशन जो है, संयुक्त राष्ट्र संघ जो है, आपको बताना है इसका मुख्यालय कहां पर है, है ना। जो यूनाइटेड नेशन है इसका मुख्यालय कहां पर है। और अगर बात करूं मैं इसकी स्थापना की तो यह हुई है 24 अक्टूबर 1945 को। कब? 24 अक्टूबर 1945 को। और यही है कि 24 अक्टूबर को जो है क्या बनाते हैं, 24 अक्टूबर को यूएन दिवस के रूप में भी बनाया जाता है। निम्न में से कौन सी डिस्क प्रचालन तंत्र यानी कि डी ओ एस कमांड है? List, change, duplicate, format. Which of the following is a disk operating system command? मतलब इनमें से कौन सा एक डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम कमांड है? न्यूयॉर्क है। बहुत अच्छे, यूएन का जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क है। नूतन क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये हो जाएगा आपका फॉर्मेट। अगला, भारत में योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था किस पद्धति पर आधारित है? जो भारत में जो योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था है ना वो किस पद्धति पर है? भारत में थी, अब नहीं है। 2017 में यह समाप्त कर दी गई। आखिरी पंचवर्षीय योजना 2012 से 2017 तक थी, है। तो यह आपको याद रखना है, इसे 2017 के बाद से समाप्त कर दिया गया है।
और अगर मैं बात करूं योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था की, तो यह किस सिद्धांत पर जो है या किस प्रकार की अर्थव्यवस्था से अगर यह संबंधित है, तो याद रखिएगा यह समाजवादी अर्थव्यवस्था से संबंधित है। मुद्रा पूर्ति को कम करके मुद्रास्फीति को रोकने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? जो मुद्रा पूर्ति है, जैसे मार्केट में पैसा जो है जा रहा है, फ्लो हो रहा है, उसमें मार्केट में पैसे की जो पूर्ति है वो हो रही है, अब उसे किसी तरह से रोक दिया जाए, उसे काट दिया जाए, तो ये जो प्रक्रिया है ये क्या कहलाती है? लागत लागताधिक्य स्फीति, मांगाधिक्य, प्रत्यवस्फीति और विस्फीति, क्या इसे कहते हैं? तो याद रखिएगा इसे कहते हैं डिफ्लेशन या विस्फीति। ठीक, इसके चलते मार्केट में पैसा पहुंचने ही नहीं दिया जाता, यानी कि कम पहुंचने दिया जाता है, यानी कि जो अब मुद्रास्फीति या जो महंगाई है वो कम हो सके। ठीक है, अगला, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ था अगस्त 1948 में, अक्टूबर 1955 में, दिसंबर 1962 में, सितंबर 1965 में। Atomic energy commission was setup, आपको बताना है परमाणु ऊर्जा आयोग जो है इसका गठन कब हुआ था? तो याद रखिएगा इसका जो गठन है ये कब हुआ है? ये हुआ है आपका अगस्त 1948 में। कब हुआ है? अगस्त 1948 में। कमेंट में लिखकर बताइए परमाणु ऊर्जा आयोग यानी कि एटॉमिक एनर्जी कमीशन, नहीं सही है ये, ठीक है। अच्छा, इसकी जगह पर जो अब मेरे को पूछना वो है I E I A E A I A E A International Atomic Energy Agency, International Atomic Energy Agency, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? इसका जो हेडक्वार्टर है ये कहां है ये बताइए। अच्छा, निम्नलिखित में से जल जनित रोग कौन सा है? मधुमेह, हैजा, चेचक, malaria. Which of the following is a water borne disease? इनमें से कौन सा जल जनित रोग है ये आपको बताना है। क्वेश्चन है आपका 44, क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका बी, जल जनित रोग क्या हो जाएगा? इनमें से जल जनित रोग जो है ये हो जाएगा आपका हैजा। अगला, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। याद रखिएगा आपकी क्लास एक होती है सुबह छह बजे करंट अफेयर की अश्विनी सर की, एक क्लास है आपकी सुबह नौ बजे गुलशन सर की मैथ की, एक क्लास है आपकी सुबह ग्यारह बजे जीएस की जो अभी चल रही है, एक क्लास है आपकी दोपहर दो बजे हिंदी की मैं कराता हूं। याद रखिएगा ये सभी क्लासेस आपकी जीडी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एक क्लास है आपकी शाम को चार बजे आ, निखिल सर की रीजनिंग की, तो ये आपको याद रखना है। एक क्लास है आपकी रात आठ बजे मैथ और रीजनिंग की आपके अपने अजय सर की। तो इस क्लास के साथ भी आपको जरूर जुड़ना है। अगर मैं इसकी बात करूं तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका डी प्लास्टर ऑफ पेरिस। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसे पीओपी कहते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है रासायनिक C A S O four dot half H two O. तो ये आपको याद रखना है। जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को शेयर नहीं किया है शेयर कर दीजिएगा, जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन भी आपको जरूर दबाना है। याद रखिएगा SSC GD 2022 के लिए आपके पास फौजी बैच है, 299 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है, अगर आपको लगता है किसी भी प्रकार की कोई समस्या है, तो उसके लिए आपका पास ये नंबर है, सॉरी ये ऑफर है, 10 नवंबर तक ये आपका ऑफर है। और अगर आपके पास कोई डाउट है तो आप इस नंबर पर फोन करके सॉल्व कर सकते हैं। ये जो बैच है आपको ये मिलेगा SSC MAKER पर, और SSC MAKER ऐप जो है ये मिलेगा आपका गूगल प्ले स्टोर पर, ठीक है। उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के लिए आपके पास स्पेशल बैच है जो है आपका 399 में। कितने में? 399 में। तो ये आपको याद रखना है, ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। मैथ और रीजनिंग के लिए रोज रात 8 बजे एकदम बेसिक से आपके अपने अजय सर के द्वारा क्लासेस चलाई जाती हैं, जो कि बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो इन क्लासेस के साथ आपको जरूर जुड़ना है। क्या करना है, इन सारी क्लासेस के साथ आपको जुड़ना है। ये जो क्लास है आपकी 8 बजे, इसमें आपको अजय सर बताते हैं कि किस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, कैसे आप इन्हें बिना पेन पेपर के कर सकते हैं, कैसे आप इस क्वेश्चंस को एकदम बेसिक से कर सकते हैं, ट्रिक लगा के कम से कम समय में कैसे कर सकते हैं, ये अजय सर आपको बताते हैं। तो अजय सर की इस क्लास के साथ आपको जरूर जुड़ना है, बहुत ही इनोवेटिव वे में आपकी ये क्लास होती है। साथ में कुछ लिंक है, जैसे ही आपके ऐप का लिंक, इस पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्ले स्टोर पर जाके या जिस चैट बॉक्स में आप अभी हैं इसमें ऊपर पिन भी किया गया है, तो यहाँ से भी आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ आपको daily quiz, mock test, important notes, e book और भी बहुत सी सुविधाएं देखने को मिलती हैं। आप हमें Instagram, फेसबुक, ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। जिन बच्चों ने हमें टेलीग्राम पर ज्वाइन नहीं किया है वो बच्चे हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। टेलीग्राम एक ऐसा चैनल है जिस पर जो है आपकी हर एक क्लास शेयर की जाती है, जिससे कि कोई भी क्लास जो है ये मिस आपकी ना हो। साथ में कोई नया इनिशिएटिव या थॉट होता है तो वो भी यहीं शेयर करते हैं। आपके एग्जाम से रिलेटेड अगर कोई नोटिफिकेशन है तो वो यहीं प्रोवाइड कराया जाता है। यह है आपके अपने परिवार SSC MAKER का यूट्यूब चैनल का लिंक, तो इसे आपको शेयर करना है अधिक से अधिक, जिससे कि अधिक से अधिक बच्चे क्लास के साथ जुड़े। एक बात और आपको याद रखनी है, <clears throat> ये गूगल सॉरी माफी चाहता हूँ, ये जो प्ले आपका यूट्यूब चैनल है इससे रिलेटेड आपको इसका जो बेल आइकन है वो जरूर दबा लेना है, जिससे कि क्लास का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। और इस क्लास को शेयर और लाइक जरूर करना है। याद रखिएगा, पेन पेपर लेकर जरूर बैठिए, जो कुछ भी नया आपको मिलता है उसे आप यहाँ नोट डाउन करते रहिए, जिससे कि जब भी आप एग्जाम देने जाएं उससे पहले अगर आपके पास समय हो तो एटलीस्ट आप उसे रिवाइज कर सकते हो। इन्हें लिखते रहिएगा। आज की क्लास के लिए इतना ही। 2 बजे मिलते हैं हिंदी की क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।